नमस्ते दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel POOJAGHARSANSAR में। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ, अगर आप बहुत सारे उपाय करके थक चुकी हैं, यानी आप होम रेमेडी भी कर चुकी हैं, आप बहुत सारे जांच भी करवा चुके हैं और फिर भी आपके सभी रिपोर्ट्स भी नॉर्मल हैं, आपको कोई दिक्कत नहीं है, फिर भी आप गर्भधारण नहीं कर पा रही हैं, तो आज मैं कोई सिम्टम्स की बात नहीं करूंगी, ना ही Ovulation की बात करूंगी, ना ही किसी चीज़ को प्रेडिक्ट करने की बात करूंगी। आज मैं स्पेशली आपको ये सिखाने वाली हूँ कि आपके शरीर को आपको कैसे जांचना है कि यही वो समय है जब आपको गर्भधारण के लिए ट्राई कर लेना है और 100% आप मेरी बात माने कंसीव भी हो जाएगा। बहुत सारी महिलाओं ने इसी मेथड से कंसीव किया है और ये पूरा पुख्ता मेडिकल रिसर्च के मुताबिक मैं आपको बता रही हूँ। मैं आपको बताऊं फ्रेंड्स, कई बार आपका डॉक्टर के पास जाना मुमकिन नहीं हो पाता, कई बार ऐसा भी होता है कि बहुत सारे खर्च भी हो जाते हैं और इससे आपका स्ट्रेस भी बढ़ जाता है। कई बार बहुत सारी मेडिसिन खा लेते हैं आप, फिर भी गर्भधारण नहीं हो पाता है। तो आपका ये जानना जरूरी है कि पैसे खर्च करने से पहले वो सारे काम आपको करने चाहिए जो आप घर पे ही कर सकती हैं और इसके बाद आप कंसीव भी कर सकती हैं, वो भी पूरे प्राकृतिक तरीके से। सो फ्रेंड्स, क्या होता है, महिलाओं का जो वजाइना होता है और महिलाओं का जो Cervix होता है, ये दो काफ़ी अहम भाग होते हैं जो महिला को जल्द से जल्द प्रेग्नेंट बनाने में सहायता करते हैं। अब आप कहेंगे कैसे? सो फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं कि जो आपका वजाइना होता है या Cervix होता है, ये पूरे मंथ में चेंज होता रहता है, कभी Ovulation के समय तो कभी आपके पीरियड के दौरान और कभी आपके फर्टाइल पीरियड के दौरान। तो आज हम फर्टाइल विंडो, फर्टाइल पीरियड के स्पेशली बात करने वाले हैं। वो समय जो आपके लिए सबसे उपयुक्त होता है, जिस समय आप 100% गर्भधारण कर सकती हैं, तो वो आपको कैसे घर पे सेल्फ चेकअप करना है, जांच करना है। और इसमें कई सारी मिस्टेक्स भी महिलाएं कर रही हैं जिसके बारे में आज हम डिस्कस करने वाले हैं। तो आगे स्टेप बाय स्टेप क्या आपको किस तरीके से घर पे करना है वो भी बताने वाली हूँ और कौन कौन सी गलतियां आप अगर करती हैं तो उसे रिपीट नहीं करना है वो भी बताने वाली हूँ। दोस्तों सिम्टम्स तो बहुत सारे होते हैं Ovulation के, लेकिन एग्जैक्ट जो आपका Cervix होता है वो अपना पोजिशन चेंज करता है जब आपका फर्टाइल विंडो स्टार्ट हो जाता है। Fertile period, fertile window start होने के बाद ही आपका एग्जैक्ट Ovulation वाला डे आता है। तो आपको क्या करना है फ्रेंड्स, इसके लिए सबसे पहले माइंड में आपको एक समय निर्धारित कर लेना है। बहुत सारी महिलाएं ये सोचती हैं कि हम रिलेशन बनाने के पहले ये सेल्फ चेकअप करेंगे, तो ये आपका समय उपयुक्त नहीं होगा। आप ये मिस्टेक कर रही हैं। आपको हमेशा ये ध्यान में रखना है कि सुबह का मॉर्निंग का समय जब आप नहा धो के बिल्कुल फ्रेश हो जाते हैं, या फिर आप सुबह जब वॉशरूम जाते हैं और अपने प्राइवेट पार्ट को अच्छे से वॉश कर लेते हैं, कोई भी गंदगी नहीं होती है, आप बिल्कुल हल्की हो चुकी हैं, आपका यूरिन पी सब कुछ आप पास कर चुके हैं और वजाइना को साफ कर चुके हैं, तब आपको सेल्फ चेकअप ये करना है। आपको एक्चुअली करना क्या है, जो डॉक्टर होते हैं वो Cervix का चेक करते हैं पोजीशन और उस हिसाब से आपको गाइड करते हैं कि आपको कब रिलेशन के लिए ट्राई करना है। दोस्तों डॉक्टर Cervix के पोजीशन को काफ़ी आसानी से जांच कर लेते हैं क्योंकि वो एक्सपर्ट होते हैं, एक्सपीरियंस बेस्ड होते हैं, तो उनको कुछ मिनट या कुछ सेकंड्स ही लगता है। लेकिन आपको सेल्फ चेकअप करना है, घर पे करना है और आपको खर्च से भी बचना है डॉक्टर के, तो आपको ये जांच कुछ दिनों तक करना पड़ सकता है। जैसे कि जिस दिन आपकी पीरियड एंड हो जाती है उसी के 24 घंटे बाद जब आप बिल्कुल साफ सुथरा नहा चुके हैं और आपकी एक बूंद भी पीरियड नहीं आ रही है, बिल्कुल समाप्त हो गई है, उसके दूसरे दिन से आपको ये जांच सेल्फ घर पे स्टार्ट कर देना है। आपको करना क्या है फ्रेंड्स, सिंपली जब आप नहा लेते हैं या फिर निचला अंग अच्छे से साफ सुथरा कर लेते हैं तो आपको क्या करना है फ्रेंड्स, आपके दोनों लेग में डिफरेंस करना है, यानी दोनों पैरों में अंतर कर लेना है। जैसे कि एक पैर को आपको ऊपर उठाना है, किसी स्टूल पर रखना है, दूसरे पैर को आपको जमीन पर रखना है। अब यहाँ पे मिस्टेक क्या करते हैं महिलाएं कि आप आज तो स्टूल का सहारा ले रहे हैं, कल आप किसी और चीज़ का सहारा ले रहे हैं, तो ऐसा नहीं करना है। जो पोजीशन है वो एक समान ही होना चाहिए, डेली जैसे करना है वैसे ही रिपीटेशन में आपको नेक्स्ट डे भी करना है। इसलिए किसी स्टूल का सहारा ले, ये आपके लिए इजी हो जाएगा। एक पैर उठाने के बाद आपको क्या करना है, आपको केवल इन दो उंगलियों का ही सहारा लेना है, केवल टू फिंगर्स का सहारा लेना है, पूरे हाथों का इसमें कोई भी इस्तेमाल नहीं होता है। लेकिन आपको बैक्टीरियल इन्फेक्शन ना हो जाए इसके लिए इस सेल्फ चेकअप को करने से पहले आपको हैंड को अपने धो लेना है, अच्छी तरीके से धो लीजिए, सैनिटाइज कर लीजिए। इसके अलावा नेल्स को काट लीजिए क्योंकि नेल के अंदर हानिकारक बैक्टीरिया मौजूद होते हैं तो वो आपके इंटरनल पार्ट में एंटर कर सकते हैं। इसलिए नाखूनों को अगर बढ़ा के रखते हैं तो आप बिल्कुल इसे कट कर ले, क्योंकि अभी आप गर्भधारण की ओर अपने बढ़ रहे हैं तो आप छोटी छोटी सी भी स्टेप्स को फॉलो करना बिल्कुल ना भूलें, और जो कि आपको आगे गर्भधारण में आसानी से ये प्रिडिक्ट करा सकता है कि Cervix का पोजीशन आप किस तरीके से बदल रहा है। सो फ्रेंड्स, नेल्स को अच्छे से क्लीन कर लें, हटा लें। उसके बाद आपको क्या करना है, तो नेक्स्ट स्टेप में आपको ये करना है फ्रेंड्स कि आपका जो Cervix का पोजीशन है, एग्जैक्टली मैं बता देती हूँ कि जब आपका फर्टाइल पीरियड नहीं होता है तब कैसा रहता है। जब आप टू फिंगर्स को एंटर करेंगी अपने वजाइना में तो क्या होगा फ्रेंड्स, ये बहुत हार्ड होगा, आपका फिंगर अंदर नहीं जाएगा। बहुत हार्ड का मतलब होता है बिल्कुल ड्राई होगा। आपको जब आप फिंगर्स इंसर्ट करोगे तो अनईजी हल्का सा फील होगा पिंच पर। तो इस तरीके का फील आपको जब भी होने लग जाए आप समझ जाइए ये अभी उपयुक्त टाइम नहीं हुआ है मेरे गर्भधारण करने का। दूसरी बात का ध्यान रखना है कि जब आपका Cervix या फिर आपका Cervix का मूव या फिर आपका वजाइना चेंज होता है और अपने आप को रेडी करता है कंसीव कराने के लिए, तब क्या होता है, ये बहुत स्मूथ हो जाता है।
कैसा? जैसे कि नारंगी के अंदर का भाग पल्प होता है स्मूथ, बिल्कुल ऐसा स्मूथ हो जाता है। और फ्रेंड्स ये रूखा नहीं रहेगा, ये बिल्कुल चिपचिपा हो जाएगा और बिल्कुल इसमें से जो तरल पदार्थ है वो ज़्यादा निकलने लगेंगे। आपका जो फिंगर है तब आप जब इंसर्ट करेंगे तो ये अंदर की ओर जाएगा, बहुत ही बेहद आसानी से जाएगा, चिपचिपा जैसा आपको एहसास भी होगा। इसी के साथ साथ जब ये फिंगर ऊपर की तरफ जाते हैं और आपको बिल्कुल सॉफ्टनेस फील होता है, बिल्कुल जैसा कि मैंने बताया कि नारंगी का गुद्दे का जो पार्ट होता है बिल्कुल इस तरीके का फील होता है, तो ये उपयुक्त समय होता है कि अब आपका Ovulation चालू होने वाला है। अब ये बिल्कुल बेस्ट टाइम है कि जब आपको रिलेशन बनाना है, लेकिन इस परीक्षण में थोड़ा समय लग सकता है, इसीलिए मैं आपको बता रही हूँ कि जब आपके पीरियड एंड हो जाए उसके नेक्स्ट डे से करिए। और संभवतः आपकी जब पीरियड डेट स्टार्ट होती है, आने वाली होती है 2-3 दिन पहले तक इस वाले सेल्फ चेकअप को अपने आप आप घर पे कर सकती हैं। सावधानियों को ध्यान में रखते हुए ध्यानपूर्वक आप इन सब क्रियाओं को करेंगे, उसके बाद आप संपर्क में रहेंगे ताकि जल्द से जल्द आपको कंसीव हो जाए। और फ्रेंड्स Cervix का जो पोजीशन है वो ऊपर चला जाता है जब आपका ओपन हो जाता है Cervix का मुंह, तो ये ऊपर इसलिए जाता है क्योंकि सेल्स आसानी से ट्रैवल करे और इसमें एंटर हो जाए, इसलिए अपने आप को ये पिक करने के लिए स्पर्म्स को ऊपर की ओर ढकेल लेता है और पूरा ओपन हो जाता है, इसीलिए आपका फिंगर जो है आसानी से ऊपर की ओर चला जाता है। लेकिन जब आपका फर्टाइल विंडो नहीं होता है तब ये Cervix नीचे होता है, हार्ड होता है, क्लोज्ड होता है, ताकि किसी भी पार्टिकल को ये एंटर न करने दे, ठीक है, आपके Cervix के अंदर। सो फ्रेंड्स ये अपने आप का एक बॉडी का मैकेनिज्म होता है जो महिलाओं के शरीर में परिवर्तन के रूप में हर महीने होता है। सेल्फली आप अगर इसे आसानी से चेक कर पाएंगे तो बहुत जल्दी 100% गर्भधारण कर लेंगे। दूसरी बात, अगर आपको Ovulation के सिम्टम्स को समझने में दिक्कत आ रही है तो वीडियो के प्लेलिस्ट में बहुत सारे आपको वीडियो ovulation symptoms मिलेंगे, उनको बिल्कुल ही बारीकी से नोटिस करना स्टार्ट कर दीजिए। मेरा ये आपको बिल्कुल दावा है कि विदाउट मेडिसिन आपको कोई दिक्कत नहीं है, सारे रिपोर्ट्स नॉर्मल है, सब कुछ दिक्कत आपकी पीरियड को लेकर के भी नहीं है, तो आप 100% नेचुरल तरीके से कंसीव कर लेंगी। बहुत सारी महिलाओं ने कंसीव किया है। सो फ्रेंड्स निराश होने के बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। और वीडियो पसंद आई है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना चैनल को बिल्कुल भी ना भूलें और बने रहें और भी आगे इंटरेस्टिंग वीडियोस को देखने के लिए। सो दोस्तों अपना पूरा ध्यान रखें। टेक केयर फ्रेंड्स, नमस्कार।